Hello everyone, welcome to Magnet Brains. मेरा नाम है वरदान गर्ग और कंटिन्यू करते हैं अपनी स्टडी को of artificial intelligence. So guys, इस वीडियो में क्या देखने वाले हैं, तो यार ये वीडियो है आपका चैप्टर overview के ऊपर। मतलब इसमें हमें चैप्टर overview मिलने वाला है किसका, तो यार class 10th artificial intelligence के एक चैप्टर का, that is data science. So data science जो आपका यूनिट है या चैप्टर कह लो, क्योंकि यूनिट के अंदर ही सारे पार्ट्स हैं, ठीक है, चैप्टर सब डिवाइड नहीं है, तो यूनिट कह लो या चैप्टर कह लो, विच इज data science. तो इसका हम चैप्टर overview देखने वाले हैं इस वीडियो में, क्योंकि यार ये चैप्टर है उसमें हमें पता होना चाहिए कि चैप्टर के अंदर हमें क्या पढ़ना है, ठीक है, क्या क्या टॉपिक्स आगे कवर होने वाले हैं, ताकि आप भी अच्छी तरीके से फॉलो कर पाओ, ठीक है। तो फटाफट चलते हैं और डिस्कस करते हैं कि यार इसके अंदर क्या क्या टॉपिक्स हैं जो हम देखने वाले हैं और आपको किन किन टॉपिक्स पे ध्यान रखना है, ठीक है। चलिए फटाफट शुरुआत करते हैं। तो चैप्टर overview की अगर हम बात करूं तो ये है कुछ चैप्टर overview, ठीक है, जिसमें हम शुरुआत करेंगे इंट्रोडक्शन से, देखेंगे कि यार क्या क्या चीजें इसके अंदर आती हैं, ठीक है। मतलब हमें इसमें पता चलेगा what is data science, why is data science, what is the need of data science. तो ये सब कुछ जो क्वेश्चंस हैं जो दिमाग में रहते हैं वो सब आपको आंसर हो जाएंगे। मतलब ये वीडियो अगर आप देखोगे तो क्लियर कट मैं कह रहा हूं आपको आइडिया मिल जाएगा कि यार ये किस चीज के बारे में है चैप्टर, मतलब ये जो data science वर्ड है, ये data science क्या वर्ड है, किसके ऊपर है ये पूरा चैप्टर, ठीक है, क्या चीजें हम इसमें देख सकते हैं, मतलब चैप्टर के अंदर क्या मिलने वाला है, हम क्या अचीव करने वाले हैं, और बेसिकली ये कैसे artificial intelligence से डिफरेंट है। मतलब एआई के अंदर artificial intelligence चल रहा है, उसके अंदर data science का क्या सिग्निफिकेंस है, तो वो सब आपको इस वाले वीडियो में अगर आप देखोगे तो समझ में आ जाएगा। साथ में इसमें आपको मैं कुछ टूल्स भी बताऊंगा कि इस data science को यूज करने के लिए या फिर data science पे काम करने के लिए जो टूल्स की जरूरत पड़ती है वो टूल्स क्या-क्या है, अलग-अलग फील्ड्स के अलग-अलग टूल्स हैं, अलग-अलग काम करने के लिए अलग-अलग टूल्स हैं, बहुत सारे अवेलेबल हैं, उसमें से टॉप क्या चल रहे हैं, क्या आपको यूज करने चाहिए, तो वो सबका आपको आइडिया पड़ जाएगा अगर आप ये वाला वीडियो देखोगे। तो इस वीडियो से आपको क्लियर कट आइडिया पड़ जाएगा कि what is this chapter all about. इसीलिए मैंने इसको नाम दिया इंट्रोडक्शन, क्योंकि सबसे पहले यार चैप्टर के नाम का इंट्रोडक्शन होना चाहिए। कोई भी चैप्टर स्टार्ट करते हैं तो बढ़िया स्टार्ट तो कर लिया, पर उस चैप्टर की जो हेडिंग है, which is जो भी नाम है, ठीक है, यहां पे data science है, तो पता होना चाहिए पहले यार उसका मतलब क्या है, क्या हम उसमें आगे देखने वाले हैं, तो वो सब चीजें पता होनी चाहिए। तो सबसे पहले यार हम इंट्रोडक्शन ही कवर करेंगे, देखेंगे कि क्या है भाई ये data science, किस बला का नाम है data science, ठीक है। तो इस वीडियो के बाद आपको ये पूरा चीज पता चल जाएगी कि व्हाट इज data science. उसके बाद आता है भाई एप्लीकेशंस ऑफ data science. चलो data science हमने पता कर लिया कि क्या है, ठीक है, what is data science, why is data science, that we all know. अब आगे हमारे लिए इंपॉर्टेंट है उसके एप्लीकेशन जानना, क्योंकि यार कोई भी चीज है ठीक है, अगर हमें सिर्फ थियोरेटिकली पता है कि हाँ ये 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 होता है, उससे कुछ नहीं होगा, अगर आपको उसे अप्लाई करना नहीं आता तो इट इज वेरी इंपॉर्टेंट कि किसी भी फील्ड का या कोई भी चीज आप पढ़ रहे हो तो उसका एप्लीकेशन आपको पता हो कि कहां कहां वो अप्लाई हो सकता है। क्योंकि अगर आपको वो एप्लीकेशन नहीं पता, अगर आपको ये नहीं पता कि वो कहां कहां अप्लाई हो सकता है, तो इसी चीज में फंस जाओगे यार कि थियोरेटिकल नॉलेज होगी पर उसको अप्लाई नहीं कर पाओगे। So it is very important कि आपको उसका एप्लीकेशन पता होना चाहिए। तो इस वाले वीडियो में आपको बताऊंगा कि इस data science का कितना ब्रॉड एप्लीकेशन है। बल्कि अगर मैं आपको कहूं तो artificial intelligence का मेजर जो रोल है या जो मेजर पार्ट है वो data science है। तो मेजर जो आपको एप्लीकेशंस देखेंगे data science से ही, artificial intelligence के एआई के जो मैक्सिमम एप्लीकेशंस आपको दिखेंगे वो इस data science पे ही काम कर रहे होंगे। तो data science के भाई बहुत एप्लीकेशंस है, ठीक है। ऑल्दो अगर मैं सारे एप्लीकेशंस यहाँ पे काउंट करने चलूंगा तो वीडियो की मतलब लेंथ की कमी नहीं है, ठीक है, बहुत बड़ी हो जाएगी वीडियो। तो इसीलिए हम कोशिश करेंगे कि मैक्सिमम जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट एप्लीकेशंस है वो इसमें कवर कर ले मैक्सिमम, ठीक है। जो बल्कि अगर मैं आपके कहूं क्वेश्चन के हिसाब से, मतलब पेपर के हिसाब से भी जो क्वेश्चंस आने वाले हैं वो भी इसमें कवर हो जाए, तो वो हम पूरी इसमें कोशिश करेंगे, ठीक है। इसके बाद आपको मैं रिविजिट कराऊंगा artificial एआई का प्रोजेक्ट साइकिल। तो जो हमारे प्रोजेक्ट साइकिल था, जो हमने इससे पहले करा हुआ है सेकंड यूनिट में, जो हमने प्रोजेक्ट साइकिल देखा हुआ है, उस प्रोजेक्ट साइकिल पे हम रिविजिट करेंगे और ये सारे हमने स्टेजेस देखे हुए हैं। तो पहले तो मैं आपको एक सिनेरियो बताऊंगा, ठीक है, मतलब एक एग्जाम्पल, एक एग्जाम्पल बताऊंगा, एक सिनेरियो बताऊंगा, मतलब एक प्रॉब्लम बताऊंगा आसपास। अब उसके ऊपर आपको प्रोजेक्ट साइकिल लगाना है इन स्टेजेस को। ये स्टेजेस हमने पढ़ी हुई है, राइट, पहले पढ़ी हुई प्रोजेक्ट साइकिल में, तो वो स्टेजेस हम यहां लगाने वाले हैं। पहला है प्रॉब्लम स्कोपिंग, फिर है डेटा एक्विजिशन, फिर है डेटा एक्सप्लोरेशन, फिर है मॉडलिंग और फिर है इवैल्यूएशन। मतलब ये सारे जो आपके इस प्रोजेक्ट के साइकिल होते हैं, मतलब प्रोजेक्ट साइकिल्स में जो स्टेजेस आप फॉलो करते हो वो स्टेजेस है ये। और एक पर्टिकुलर सिनेरियो में पर्टिकुलर एग्जांपल पे हम ये सारे ही आपके जो प्रोजेक्ट मतलब जो भी ये स्टेजेस हैं इन सबको अप्लाई करेंगे। समझ में आया? इसके बाद हम चलेंगे, आगे बढ़ेंगे डेटा कलेक्शन पे, ठीक है। तो यहां पे हम समझेंगे भाई व्हाट इज डेटा कलेक्शन। पहले तो समझ में आना चाहिए what is data collection, what is the importance of data collection. हमारे आसपास कितना सारा डेटा अवेलेबल है, ठीक है, बिखरा हुआ है डेटा, बस उसे कलेक्ट करने की जरूरत है, ठीक है। तो वह यहाँ पे समझ में आएगी आपको, वो बात यहाँ पे समझ में आएगी कितने टाइप की टाइप्स है, मतलब बहुत सारे टाइप्स के डेटा भी हमारे पास अवेलेबल है। तो वो क्या क्या टाइप्स ऑफ डेटा अवेलेबल है हमारे पास, कैसे आप उनको कलेक्ट कर सकते हो, तो वो सब इस वाले पार्ट में आपको क्लियर हो जाएगा। मतलब क्लियर कट आपको ये समझ में आ जाएगा कि यार डेटा इज वेरी इंपॉर्टेंट। चलो वो तो आपको वैसे यहां पे स्टार्टिंग में समझ में आ जाएगा कि डेटा इज वेरी इंपॉर्टेंट, क्योंकि पूरा artificial intelligence ही डेटा पे बेस्ड है, ठीक है। डेटा इज वेरी इंपॉर्टेंट ये हमने बहुत पहले कंक्लूड कर लिया था, राइट, इनिशियल स्टेजेस में ही हमने चीज कंक्लूड कर ली, तो इंपॉर्टेंस पता है, ठीक है। पर ये नहीं पता कि डेटा है कहां पे यार, क्या चीज डेटा है, ठीक है। हर छोटी छोटी सी माइन्यूट डिटेल्स भी डेटा है। तो वो जो डेटा हमारे चारों तरफ बिखरा हुआ है उसका आइडिया मैं आपको इसमें दूंगा कि कहां कहां है आपके पास डेटा आगे, ठीक है, मतलब आसपास आपके सराउंडिंग्स में कहां कहां डेटा बिखरा हुआ है, ठीक है, साथ में कितने टाइप के डेटा है और कैसे आप उसे कलेक्ट कर सकते हो, तो वो सब आपको इसमें आइडिया पड़ जाएगा।
राइट। उसके बाद चलेंगे डेटा एक्सेस पे कि भाई डेटा का एक्सेस होना बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, कि कहां, मतलब सपोज डेटा बहुत सारा अवेलेबल है, बट उस डेटा को जो भी आपके आसपास अवेलेबल है उसके पास पहुंच भी तो होनी चाहिए आपकी। अगर आप उस डेटा तक पहुंच नहीं पा रहे हो, कलेक्ट नहीं कर पा रहे हो, तो क्या इंपॉर्टेंस है उस चीज की, राइट। तो यहां पे मैं हम एक टॉपिक डिस्कस करेंगे विच इज डेटा एक्सेस, ठीक है। अब एक्चुअली में जो इसका नेक्स्ट पार्ट है वो हम यहां से लेके आएंगे, मतलब इंट्रोडक्शन में ही मैं आपको बताऊंगा कि क्या-क्या चीजें हैं जिस जो data science में करनी पड़ती है आपको, ठीक है। मतलब काफी सारे एक्सटर्नल फैक्टर्स जैसे कि स्टैटिस्टिक्स, मैथमेटिक्स, कंप्यूटर साइंस, ये सब चीजें जुड़ के आपका data science बनाती हैं। उसमें एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है विच इज स्टैटिस्टिक्स, ठीक है। तो इस वाले वीडियो में एक बेसिक से इंट्रोडक्शन लूंगा भाई स्टैटिस्टिक्स का। अब देखो यार, स्टैटिस्टिक्स बहुत बोरिंग चैप्टर था ना, है ना, बहुत बोरिंग चैप्टर था क्या, बल्कि बोरिंग चैप्टर है, आपके भी सिलेबस में भी होगा मैथ्स में स्टैटिस्टिक्स, और बहुत बोरिंग चैप्टर लगता है, राइट। रीजन क्या है यार, स्टैटिस्टिक्स बोरिंग इसलिए लगता है बिकॉज आपसे वो मैनुअली कराया जाता है, ठीक है। बट जब हम यहाँ data science में या फिर एआई की बात करेंगे, टेक्नोलॉजी की बात करेंगे, तो यहां पे आपको मीन मीडियन मोड खुद निकालना नहीं है, ठीक है, ना आपको वेरिएशन निकालना, कुछ भी खुद नहीं निकालना है, ठीक है। क्या होगा, आपको पाइथन प्रोग्रामिंग लैंग्वेज सिखाया है मैंने, है ना, पाइथन प्रोग्रामिंग लैंग्वेज सिखाया। अब इस पाइथन प्रोग्रामिंग लैंग्वेज की मदद से हम ये स्टैटिस्टिक्स के टूल्स यूज करेंगे। मतलब आपको ये पता होना चाहिए कि कब किस सिनेरियो में, किस एग्जांपल में कौन सा स्टैटिस्टिक्स का टूल लग रहा है। जैसे कब मीन लगना है, कब मोड लगना है, कब मीडियन लगना है, कब वेरिएंस निकालना है। ये तो कुछ बेसिक एग्जांपल जो आपको ही पता है वो मैंने बताया, और भी बहुत सारे स्टैटिस्टिक्स के टूल्स हैं, ठीक है। तो वो सब हम देखेंगे इसमें कि कब क्या लगने चाहिए, और बेसिक थोड़ा सा हम देखेंगे, ठीक है, बहुत एडवांस नहीं है, यहाँ पे लिखा हुआ है आपका बेसिक है सिलेबस में, ठीक है। तो वो बेसिक टूल्स के बारे में देखेंगे कि कब कौन सा टूल लगाना चाहिए, और उन टूल्स को आपको मैनुअली नहीं लगाना है, मैनुअली यूज मतलब यूज नहीं करना है, मैनुअली कुछ भी कैलकुलेट नहीं करना है। सब कुछ कहां अवेलेबल है, आपकी पाइथन प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में अवेलेबल है। पाइथन प्रोग्रामिंग लैंग्वेज के साथ आते हैं स्टैटिस्टिक्स के टूल्स। आपको बस करना क्या है, उनको कॉल करना है और उनको यूज करना है। तो यूज करना आना चाहिए, टूल्स को बनाना नहीं है, राइट। टूल्स बनाने नहीं है, टूल सिर्फ यूज करना आने चाहिए। तो यहां से वो हेडेक हटा दीजिएगा कि हमें कुछ अप्लाई करना है, नहीं। तो जो बोरिंग आपका स्टैटिस्टिक्स मैथ्स में था उतना ही इंटरेस्टिंग वो यहां पर है, ठीक है। तो बहुत इंटरेस्टिंग है, मजा आएगा आपको यहाँ पे। तो यहां पे हम वो देखेंगे इस वाले पार्ट में। इसके बाद चलेंगे भाई डेटा विजुअलाइजेशन में, ये भी स्टैटिस्टिक्स में इन्वॉल्व होता है, राइट। याद है बार ग्राफ बनाना, है ना, और कई कई सारे टाइप के ग्राफ, शायद स्कैटर प्लॉट्स वगैरह आपने नहीं बनाए हैं, ठीक है। मोस्ट प्रोबेबली आपने बार ग्राफ्स बना रखे हैं, हिस्टोग्राम्स बना रखे हैं, राइट। फिर आपने शायद फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन बना रखा है, ठीक है, पॉलीगॉन बना रखा है, तो वो सब चीजें आपने बना रखी हैं, ठीक है। बट मैनुअली बनाते थे ना उन सब चीजों को, ठीक है, बट मैनुअली बनाने की जरूरत नहीं है भाई, हम वही ग्राफ्स बनाना सीखेंगे, है ना, हम वही ग्राफ्स बनाना सीखेंगे, बट मैनुअली नहीं, हमें नहीं बनाना है, पाइथन बनाएगा हमारे लिए, ठीक है। बट पाइथन कैसे बनाएगा तो वो बनाना आना चाहिए, तो पाइथन कैसे बनाने वाला है वो मैं इस वाले पार्ट में आपको सिखाऊंगा। तो कुछ और ग्राफ्स में, जैसे अभी तक आपने जो ग्राफ्स देखे हुए हैं वो बहुत बेसिक ग्राफ्स है, कुछ और ग्राफ्स की हमें जरूरत पड़ती है, कुछ और एडवांस ग्राफ्स की जरूरत पड़ती है, ठीक है, जो एटलीस्ट कुछ आपको पता होना चाहिए, मतलब थ्री टू फोर ग्राफ्स और एक्स्ट्रा है जो आपको पता होने चाहिए, तो वो मैं आपको इस वाले पार्ट में बताऊंगा, ठीक है, कि क्या क्या ग्राफ्स हमारे पास एग्जिस्ट करते हैं data science में। Data science में बहुत सारे ग्राफ्स एग्जिस्ट करते हैं जो यूज होते हैं अलग अलग सिनेरियोज में, बट कुछ हैं जो टॉप पे हैं, जो मैक्सिमम टाइम्स यूज होते हैं, तो उनके ऊपर हम देखने वाले हैं कि वो कौन कौन से ग्राफ्स हैं, और वो हम यहाँ पे कवर करेंगे सेवेंथ वाले पार्ट में, राइट। उसके बाद ये हो गया डेटा विजुअलाइजेशन, और इस डेटा विजुअलाइजेशन को हम कर रहे होंगे with the help of Python, right. इसके बाद चलेंगे भाई, ये आपको डेटा विजुअलाइजेशन समझ में आ गया, मतलब डेटा विजुअलाइजेशन मतलब ग्राफ्स ड्रॉ करना, डेटा को विजुअलाइज करना, समझना, देखना, देख के समझना या समझाना लोगों को, ठीक है, और वो बेस्ट आप समझा पाओगे ग्राफ्स के फॉर्म में, राइट, पिक्चर्स के फॉर्म में, मतलब हो सकता है वो पाई चार्ट भी हो, तो चार्ट भी हो सकता है, ग्राफ्स भी हो सकता है, तो वो सब हम सीखेंगे कि कैसे बना सकते हैं हम पाइथन में इस वाले पार्ट में, ठीक है। उसके बाद चलेंगे क्लासिफिकेशन मॉडल पे, मतलब अब मॉडलिंग पे आ जाएंगे हम, ठीक है, मॉडलिंग पे। अब देखो यहां पर मॉडलिंग वाला स्टेज था ना, ठीक है, मॉडलिंग वाला एक्सप्लोरेशन हो गया, एक्सप्लोरेशन वाले में आता है आपका, देखो हम सिंपली यही प्रोजेक्ट साइकिल की बात कर रहे हैं, प्रॉब्लम स्कोपिंग हमें आ गया, ठीक है, डेटा एक्विजिशन एक्चुअली में डेटा कलेक्शन का पार्ट आ गया, ठीक है। अब इसके बाद फिर डेटा एक्सप्लोरेशन में बेसिक स्टैटिस्टिक्स और डेटा विजुअलाइजेशन आ गया। अब मॉडलिंग की बात आई, तो मॉडलिंग की जब बात आती है तो मॉडलिंग में आपको पता होना चाहिए कि क्या-क्या मॉडल्स आप लगा सकते हो। तो अलग-अलग फील्ड्स में, मतलब अगर मैं data science लूं, फिर कंप्यूटर विजन लूं, फिर एनएलपी लूं, मतलब नेचुरल लैंग्वेज प्रोसेसिंग लूं, तो इन सब के अलग-अलग मॉडल्स एग्जिस्ट करते हैं जो आप अप्लाई कर सकते हो उनको सॉर्ट करने के लिए, मतलब उनको सॉल्व करने के लिए या फिर उन प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने के लिए। तो डेटा एनालिसिस करना है आपको, है ना, data science की मदद से वो आपको यहाँ पे समझ में आ जाएगा क्या करने वाले हम data science में। तो बेसिकली एनालिसिस करने वाले डेटा का। तो डेटा एनालिसिस के लिए आपको कुछ मॉडल्स पता होने चाहिए, मतलब कुछ एल्गोरिथम्स पता होने चाहिए, कुछ मेथड्स पता होने चाहिए, I will I would say, ठीक है। तो वो मेथड्स क्या है, वो मेथड्स हम यहाँ डिस्कस कर रहे होंगे क्लासिफिकेशन मॉडल में, ठीक है। तो हम पर्सनालिटी प्रिडिक्शन करने वाले हैं बेसिकली, है ना, पर्सनालिटी प्रिडिक्शन करने वाले किसकी मदद से, with K nearest neighbour algorithm की मदद से। तो एल्गोरिथम का नाम क्या है, के नियरेस्ट नेबर, ये एल्गोरिथम का नाम है के नियरेस्ट नेबर। और इससे हम करने क्या वाले, मतलब क्या एग्जांपल लेंगे इसके लिए, पर्सनालिटी प्रिडिक्शन का एग्जांपल लेंगे, और ये हमारा मॉडल वाला पार्ट कंप्लीट हो जाएगा। अब सीन ये है भाई, data science में बहुत सारे मॉडल्स एग्जिस्ट करते हैं, बहुत सारे मॉडल्स, बट उसमें से आपके सिलेबस में सिर्फ के नियरेस्ट नेबर्स है, तो हम वही के नियरेस्ट नेबर वाला एल्गोरिथम सीखेंगे। समझ में आया? अच्छा, यहां तक यार ये सारे स्टेजेस कंप्लीट हो गए, बट ये इवैल्यूएशन वाला स्टेज बच गया, ठीक है। इवैल्यूएशन तो हमने किया ही नहीं यार, खत्म हो गया आपका, ठीक है। सिलेबस मतलब पूरा ये चैप्टर कंप्लीट हो गया, यहाँ पे इवैल्यूएशन तो करा ही नहीं। तो भाई इवैल्यूएशन के लिए पूरा एक सेपरेट चैप्टर है आपके सिलेबस में, जो लास्ट चैप्टर है ना इवैल्यूएशन, वो पूरा आपका एक सिलेबस में लास्ट पूरा चैप्टर इवैल्यूएशन दे दिया गया है, ठीक है। तो इसके बाद अभी इस चैप्टर के बाद आपके और दो चैप्टर्स हैं, that is computer vision and NLP, natural language processing and computer vision CV, ठीक है। उसमें भी कुछ ऐसा ही काम कर रहे होंगे, कुछ ऐसा सही सिनेरियो होगा, यही आपका सिलेबस overview इसी टाइप का होगा, ठीक है। थोड़े बहुत चीजें इधर उधर अलग होगी, बट कुछ ऐसा ही होगा, ठीक है। अब उसके अंदर भी हम इवैल्यूएशन नहीं सीखेंगे, मतलब इन तीनों का ही इवैल्यूएशन करना हम बिल्कुल लास्ट वाले चैप्टर में देखेंगे, ठीक है। तो तब आपको इवैल्यूएशन समझ में आ जाएगा, ठीक है। I hope यहां तक आपको ये पूरा चैप्टर का overview समझ में आ गया होगा कि क्या हमारा इस चैप्टर में है, ठीक है, क्या आप एक्सपेक्ट कर सकते हो हम आगे करने वाले हैं, ठीक है। और आपको क्लियर कट आइडिया पड़ गया होगा कि इस चैप्टर में आ, हम कैसे आगे बढ़ने वाले हैं, राइट। चलिए, तो ये हो गया भाई आपका chapter overview of unit data science from for class 10th artificial intelligence, right. चलिए आगे बढ़ते हैं, इसमें नेक्स्ट क्या है? तो नेक्स्ट है हमारी website which is magnetbrains dot com. तो गूगल पे आपको टाइप करना है magnet brains डॉट कॉम, पहली वेबसाइट आएगी, उस पर क्लिक करोगे तो यहां लैंड कर जाओगे। This is our home page, right. यहां पे सीबीएसई इंग्लिश मीडियम पे क्लिक करिए, class 10th सेलेक्ट करिए, तो class 10th के सारे कोर्सेज ओपन हो जाएंगे जो हम ऑफर करते हैं आपको, ठीक है। Magnet Brains जो आपको ऑफर करता है। इसमें artificial intelligence सर्च करिए, वॉच now पे क्लिक करोगे तो artificial intelligence के सारे कोर्सेज ओपन हो जाएंगे चैप्टर वाइज, सारी वीडियोस चैप्टर वाइज। किसी भी चैप्टर पे क्लिक करोगे उसकी सारी वीडियोस ओपन हो जाएंगी, किसी भी वीडियो पे क्लिक करोगे वो वीडियो प्ले हो जाएगी, जिसमें प्ले पॉज का आगे पीछे स्पीड कंट्रोल, वॉल्यूम कंट्रोल, सारे ऑप्शन आपके पास। एक्सेप्ट यहां पे तीन एडवांटेजेस और है आपके पास। क्या क्या? तो देखो यार, पहला यहां पे कोई भी डिस्ट्रैक्शन नहीं है, ठीक है। यहां पे इधर उधर की वीडियोस आपको डिस्ट्रैक्ट नहीं करेंगे। यहां पे Magnet Brains का सारा कंटेंट आपको मिल जाएगा। आप एनटीएसई उठा लो, ओलंपियाड उठा लो, हिंदी मीडियम उठा लो, इंग्लिश मीडियम उठा लो, सब कुछ आपको यहां पे कंटेंट मिल जाएगा, बहुत अच्छी तरीके से ऑर्गेनाइज्ड। तो ये मुझे लाता है दूसरे पॉइंट पे, विच इज ऑर्गेनाइजेशन। तो यहां पे भाई चीजें बहुत अच्छी तरीके से ऑर्गेनाइज्ड, बहुत अच्छी तरीके से ऑर्गेनाइज्ड है, ठीक है। बहुत आसानी से चीजें मिल जाएंगी आपको यहाँ पे। और यूट्यूब पे भी बहुत अच्छी तरीके से ऑर्गेनाइज है, ऑल्दो वहां थोड़ी लिमिटेशन है, बट वहां भी हमने अपनी पूरी कोशिश करी अच्छी तरीके से ऑर्गेनाइज करने की कंटेंट को। फिर आता है तीसरा point which is free of cost platform. तो भाई ये प्लेटफॉर्म फ्री ऑफ कॉस्ट है। फ्री ऑफ कॉस्ट का मतलब ये नहीं कि भाई दो वीडियोस फ्री ऑफ कॉस्ट है फिर आपको कुछ पे करना है, no, that is not the case. क्या सिनेरियो है, पूरा कोर्स आपको फ्री ऑफ कॉस्ट कराया जाएगा, पूरा कोर्स, ठीक है। आपको यहां वेबसाइट पे भी और इवन यूट्यूब पे भी पूरा कोर्स आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेगा।
तो यार जुड़ जाओ इसके साथ और इसका फायदा उठाओ, ठीक है। और अगर कोई दिक्कत है तो कमेंट सेक्शन भाई आप ही लोग के लिए है ना, डाउट से भर दो, कोई भी दिक्कत आएगी मैं या मेरी टीम कोशिश करेगी उसको जल्द से जल्द रिजॉल्व करने की। गाइस अगर आपको हमारा मेहनत अच्छी लग रही है, इसी तरीके से कंटेंट पसंद आ रहा है, वीडियोस अच्छी लग रही है, प्लेलिस्ट पसंद आ रही है, सो हमारे साथ यानी कि Magnet Brains के जुड़े रहिए, बिकॉज हम लाते हैं आपके लिए किंडरगार्टन से क्लास ट्वेल्थ तक हर कोर्स फ्री ऑफ कॉस्ट, हर कोर्स में हम आपके साथ हैं। सो वी एक्सपेक्ट आप भी हमारे साथ इस तरीके से बने रहेंगे, राइट। मैं आपसे मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में, till then good bye, thank you very much.